Hello all and welcome to Recognition IAS. Advance geography course में हम लोग देखने वाले हैं आज क्वेश्चन एंड सेशन। तो क्वेश्चन आंसर का ये फर्स्ट सेशन है एंड, uh, यहाँ पर जो हम लोग देखने वाले हैं वो सारे ही जो भी हम लोगों ने लेक्चर वन के दौरान में क्वेश्चंस लिए थे उसी को हम लोग बेसिकली डिस्कस करेंगे एंड, uh, देखेंगे आखिर में क्वेश्चन को कैसे स्टार्ट करना चाहिए, क्या लिखना चाहिए और कैसे एंड करना चाहिए। Obviously this is advance geography, so question will be little bit of higher level और थोड़ा सा यहाँ पर जो कंटेंट भी हमें डेवलपमेंट करना होगा वो भी हम लोग थोड़ा सा एक मैच्योर तरीके से करेंगे। It may be new for, uh, new aspirants, तो इसमें आपको करना यही है कि आपको सीखने की कोशिश करनी है कि कैसे स्ट्रक्चरिंग करनी है, क्योंकि कंटेंट तो आपको ऑलरेडी पहले से ही पढ़ाया जा चुका है। सो आपको अब क्या है कि क्वेश्चन कैसे प्रैक्टिस करना है that you need to understand. फटाफट क्वेश्चन को उठाते हैं। We try to come online, live आने की कोशिश की गई थी but, uh, there were some technical glitch, कभी इंटरनेट नहीं चल रहा है तो कभी फिर, uh, माइक नहीं रिस्पॉन्ड कर रही थी, तो we ultimately decided not to come online. We will again move on with this recorded session और आगे भी इसी तरीके से करेंगे। और अगर आपके कोई डाउट रहेंगे तो ऑब्वियसली आप अपने, uh, जो डाउट्स होंगे वो कमेंट सेक्शन में या फिर आप मेल करके भी पूछ सकते हैं, ताकि आपके सारे भी प्रॉब्लम को, uh, जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉर्ट आउट किया जा सके। स्टिल अगर कोई भी अगर, अ, लाइव आने की अगर मान लीजिए ज़रूरत पड़ेगी तो we will, uh, now onwards we will focus on Zoom session because that is, uh, I guess running very smoothly. But here there are some problems, I know it is from my side और from YouTube side, but there is problem. So without getting into it let us start our first question. पहला क्वेश्चन हमारा है, this was the question. First question is synthetic study of relationship between human society and the earth surface comment. अब देखिए इस तरीके के स्टेटमेंट आ जाएंगे तो आप जब क्वेश्चन देखेंगे तो you will feel blind, नहीं समझ में आ रहा है क्या करना है। तो जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए और अगर आप ब्लाइंड फील करें अपने आप को तो कुछ भी मत करिए, सबसे पहले क्वेश्चन को आप तोड़ना शुरू करिए। यहां पर तीन पार्ट है, जैसे एक है सिंथेटिक स्टडी, दूसरा है रिलेशनशिप और तीसरी पार्ट है ह्यूमन सोसाइटी और अर्थ सरफेस के बीच में। अर्थ सरफेस को आपको जैसे ही पढ़ेंगे वैसे ही आपको समझ में आ गया होगा कि this is basically physical geography. यहां पर ये कुछ फिजिकल geography के बारे में बात करने की कोशिश कर रहा है। दूसरा है ह्यूमन सोसाइटी। ह्यूमन सोसाइटी से आपको ये समझ में आ जाएगा कि यहां पर प्रॉब्ली ह्यूमन geography के बारे में बात कर रहा है। तो आपको बेसिकली एक रिलेशन मेंटेन करना है ह्यूमन geography का फिजिकल geography के साथ में, और वो भी एक सिंथेटिक स्टडी करनी है। तो ये आपका एक सिंथेटिक वर्ड भी आ गया।
अब देखिए यहाँ से आप क्या क्या आप रेफर कर सकते हैं। आप रेफर कर सकते हैं इस तरीके की स्टडी की गई थी किसके किसके द्वारा, कहीं ना कहीं एक हम्बोल्ट साहब के द्वारा भी की गई थी, कहीं ना कहीं रेटजेल के द्वारा की गई थी, कहीं ना कहीं रिस्थोफन के द्वारा भी की गई थी। तो हमारे पास बेसिकली तीन कंट्रीब्यूटर्स तो फटाफट आ चुके हैं जिन्होंने ह्यूमन सोसाइटी को अर्थ सरफेस के साथ में एक सिंथेटिक स्टडी करके अपनी थ्योरीज दी थी। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो स्टेटमेंट जो है, this statement was actually propounded by किसके द्वारा दिया गया था, ये दिया गया था रेटजेल के द्वारा। तो अब देखिए जरूरी नहीं है कि आपको सारे स्टेटमेंट याद ही हो, लेकिन स्टेटमेंट को डेसिफर करना आना चाहिए। तो आपको एक आइडिया लग गया कि हाँ ठीक है, ये तीन लोग होंगे जो हमें लिखने होंगे। अब आंसर मतलब शुरुआत कैसे करनी है, शुरुआत के लिए देखिए वही स्ट्रक्चर होता है। आपको एक इंट्रोडक्शन लिखनी होती है, इंट्रोडक्शन लिखने के बाद आपको फिर बॉडी लिखनी होती है, बॉडी लिखने के बाद फिर आपको कंक्लूजन लिखना होता है। तो इस तरीके से आपको बेसिकली प्रैक्टिस करनी होती है ताकि आप एग्जाम में जब फाइनल एग्जाम में देने जाएँ तो आपको इस तरीके की प्रोसेसिंग आपको दिमाग में ना करना पड़े। Now introduction क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का? क्वेश्चन का अगर आप देखेंगे तो जो मेन कंटेक्स्ट है वो है relationship between physical geography and human geography. क्या करेंगे आप, तो आप यहां पर डिफाइन करिए ह्यूमन और फिजिकल geography के बीच में रिलेशन कैसे स्टार्ट हुआ, human and physical geography relation. ठीक है, अब आप यह बता दीजिए कि किसी भी एक रीजन में, in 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 any particular region, if you are going through with it, then there will be some physical properties, along with it there will be human properties. In the ancient geographers, the con-, uh, the contributors focused more on physical aspect of the region and they actually skipped the human part. But later on human geography was also taken care, and ultimately in the works of Varenius and Kant, Varenius and Kant, they both, they both adopted, uh, both part of the geography, uh, physical geography along with it human geography. ठीक है, तो आपने एक इंट्रोडक्शन लिख दिया कि यहाँ पर दोनों कैसे एक्चुअल में लिंक हो रहे हैं एंड कौन से कंट्रीब्यूटर ने इनकी शुरुआत की है। फिर आप एक यहाँ पर फ्लो चार्ट बना सकते हैं, आप एक फ्लो चार्ट यहाँ पर बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे आप, इस तरीके से करेंगे कि यहाँ पर आप लिख दीजिए pre classical era, pre classical era, और यहाँ पर आप दिखा दीजिए दोनों लोगों को, हमारे बर्नाल्ड वरेनियस के बारे में आप लिखा सकते हैं, बर्नाल्ड वरेनियस, और दूसरा लिखा दीजिए यहाँ पर इमैनुअल कांत के बारे में। दोनों लोगों के बारे में दो दो लाइन लिख दीजिए, पॉइंट फॉर्मेट में ऑब्वियसली की पॉइंट्स लिखने होंगे आपको। यहां पर आप लिख सकते हैं कि this is objective study, this is objective study of geography, of geography. अब यहां पर कहीं पर भी फिजिकल और ह्यूमन नहीं है, दोनों है, फिजिकल प्लस ह्यूमन। ठीक है, यहां पर आप लिखेंगे क्या, this is subjective study, this is subjective study of geography.
ठीक है, और वो भी अगेन फिजिकल प्लस ह्यूमन दोनों ही यहां पर भी आ जाएंगे। फिर आप आगे बढ़ेंगे और फिर स्टार्ट करेंगे क्लासिकल एरा। इस क्लासिकल एरा में आप बातें करेंगे ऑब्वियसली दो लोगों की, और उनका नाम है हमबोल्ट, और बात करेंगे कार्ल रिटर की। दोनों लोगों के बारे में अगेन सिंपल सिंपल एक एक लाइन लिख सकते हैं कि हमबोल्ट ने ही focused more on the physical aspect of the geography, but he did not ignore human aspect. Same thing again Carl Ritter के बारे में भी बता देंगे, लेमानस्ट्रम वगैरह के बारे में अगर बताना चाहें तो आप बता सकते हैं। फिर उसके बाद से आप आ जाएंगे, फ्लो चार्ट आपका खत्म हो गया, अब आ जाएंगे मेन बॉडी में। तो यहां पर आप लिखना शुरू करेंगे the relation between the human society and the earth surface was actually ignored by the earlier geographers, but later on contributors tried to make a relationship between these two subjects. और ये इसमें जो है Ratzel was the main contributor who actually tried firstly to make a synthetic study of the relationship between human society and the earth surface. ठीक है, तो ये लाइन आप लिख देंगे जितना जितना मैंने बोला। अब यहां पर आप जस्टिफाई करना शुरू करेंगे। अब ये जस्टिफिकेशन में आप बताना शुरू करेंगे कि जो रैटजिल थे, he was influenced by social Darwinism, where group of human beings must struggle to survive in a particular environment as much as plant and animal organisms that must do. ये सारा जो कंटेंट मैं बोल रहा हूं ये आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है, तो आप उसको रेफर करिएगा। जो भी रैटजिल के बारे में जानते हैं you can simply refer it with a with a tone की आपका जो क्वेश्चन है relationship between human society and the earth surface है। ठीक है, तो आप बेसिकली रैटजिल को एक्स्ट्रा फोकस करके लिखेंगे, रिश्थोफन एंड हमबोल्ट को केवल और केवल इंट्रोडक्टरी, जैसे हमबोल्ट को यहां पर इंट्रोडक्टरी यूज किया गया है उसी तरीके से यूज करेंगे। जब आपका कंटेंट खत्म हो जाएगा रैटजिल के बारे में तो obviously you will move on to the conclusion. अब इस कंक्लूजन में क्या लिखेंगे? कंक्लूजन में आप एक्सप्लेन करेंगे रिश्थोफन के बारे में। आप बताएंगे कि किस तरीके से रिश्थोफन ने एक फिजिकल और ह्यूमन के बीच की जो डाइकॉटमी थी या दोनों के बीच में जो भी डिफरेंसेस थे वो दूर कर दिया, and he actually assembled both the subjects and said कि हमें geography अगर किसी की एक्सप्लेन करनी है तो we have to look the geography as both the component of its geography like human society along with it the earth surface, यानी फिजिकल और ह्यूमन दोनों के बारे में ही हमें बताना होगा। लेकिन बाद में कंक्लूडिंग रिमार्क में ही आप लिखेंगे although Richthofen solved the dichotomy between the human society and the physical society, but he actually established a new dichotomy, that is the determinism versus possibilism, or he established a new dichotomy between man and environment relationship. तो इस तरीके से ओवरऑल जो होता है एक आंसर आप लिख सकते हैं। So this is basically the broad overview and broad structuring of this question. Clear हो गया। अब हम लोग जरा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is Study of changing relationship between the unresting man and unstable earth, question number 2। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है। यहाँ पर है कि study of changing relation between the unresting man and unstable earth. Again देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, क्वेश्चन देखेंगे तो आप अगेन फिर से ब्लैंक हो जाएँगे, लेकिन अगेन इसमें ऐसा कोई ब्लैंक होने वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर भी कुछ खास देखिए क्वेश्चन है नहीं। बस क्या करना है, क्वेश्चन को आपको ब्रेक करना है। क्वेश्चन को जब आप ब्रेक करेंगे तो यहाँ पर फिर से देखिए क्या क्या है। स्टडी ऑफ, स्टडी तो खैर कोई बात ही नहीं है, changing relation between unresting man and unstable earth. Unresting man के बारे में अगर देखेंगे तो this is basically what, this is human. और अनस्टेबल अर्थ का मतलब क्या हो गया, दिस इज बेसिकली अर्थ यानी कि फिजिक्स, यानी फिजिकल geography, ठीक है। और यहां पर यह हो गया ह्यूमन geography. अब ये अनस्टेबल है यानी कि कंटिन्यूअसली ये चेंजिंग नेचर में आ रहा है। सेम उसी तरीके से अनस्टेबल अर्थ है यानी ये भी चेंजिंग है। अब ये भी चेंजिंग है, ये भी चेंजिंग है, और दोनों के बीच में रिलेशन मेंटेन करनी है। तो what is this, this is man changing है, एनवायरमेंट भी चेंजिंग है, तो मैन एनवायरमेंट कंटिन्यूअसली एक दूसरे को किस तरीके से इंपैक्ट कर रहे हैं, that is actually the study of this question, कि स्टडी ऑफ चेंजिंग रिलेशन। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन को डिसिफर कर लिया कि ये बेसिकली डिटर्मिनिज्म पॉसिबिलिज्म का क्वेश्चन है, डिटर्मिनिज्म पॉसिबिलिज्म का क्वेश्चन है। अब डिटर्मिनिज्म पॉसिबिलिज्म में जितने भी आपको कंट्रीब्यूटर का नाम याद है लिख सकते हैं, चाहे वो एंशियंट टाइम के हों, चाहे फिर वो प्री क्लासिकल के हों, या फिर आपके क्लासिकल के हों, या फिर आपके बाद के हों। क्लियर? सो अब यहां पर अगर देखेंगे तो मेनली जो कंट्रीब्यूटर्स आपको लिखने हैं, एक तो विडाल के बारे में आप लिख देंगे, एलन सेम्पल के बारे में लिख देंगे आप, एलन सेम्पल, इसके अलावा हंटिंगटन के बारे में आप लिख देंगे, दिस इज हंटिंगटन, ठीक है, रेडजिल के बारे में आप लिखेंगे, ठीक है, रिट्सहोफन के बारे में आप लिखेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोग हैं जिनका नाम तो आपको लिखना ही लिखना है। इनफैक्ट ये स्टेटमेंट दिया गया था एलन सेम्पल के द्वारा, दिस इज एलन सेम्पल, इन्होंने स्टेटमेंट दिया था। तो आपको देखिए अगेन याद करने की जरूरत नहीं है, आपने केवल और केवल डिसिफर कर लिया है किसी तरीके से कि यहां पर रिलेशन कैसा है, क्वेश्चन कैसा है और मुझे क्या लिखना है। फिर से वही सेम स्ट्रक्चर हमारे होने वाला है। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इंट्रोडक्शन, फिर हम लोग लिखेंगे बॉडी, फिर हम लोग लिखेंगे इसका कंक्लूजन, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे क्या करना है, यहां पर फिर से आप सबसे पहले यहां पर फिर से डिवाइड करेंगे क्वेश्चन में कि दिस इज इंट्रोडक्शन। सबसे पहले इंट्रोडक्शन पे आप आ जाएंगे, इंट्रोडक्शन में आप लिख देंगे कि मैन एनवायरमेंट रिलेशन के बारे में। तो आप कैसे स्टार्ट करेंगे, you will start with the dichotomy, कि डाइकॉटमी किस तरीके से स्टार्ट हो रही है बिटवीन मैन एंड एनवायरमेंट। सबसे पहले आप रिलेशन बता देंगे कि how man is impacting over environment और environment is impacting over man, and, uh, कैसे ये होती है बेसिकली, ठीक है। तो कोई एक एग्जांपल लेकर के भी आप दिखा सकते हैं, लाइक, uh, मैन ने जो भी ग्रीन हाउस गैस या जो भी इमिट किए हैं उसका एक हमें इफेक्ट, आफ्टर इफेक्ट देखने को मिल रहा है in the format of global warming. तो ये आप एक एग्जाम्पल के थ्रू भी स्टार्ट कर सकते हैं। फिर आप बताएंगे this is how man environment relation actually exist, ठीक है। अब यहां पर फिर से आप क्या करेंगे, एक फ्लो चार्ट बना देंगे। अब इस फ्लो चार्ट में क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे अगेन अपने वही एंशिएंट ज्योग्राफर से। एंशिएंट टाइम पर जो भी मैन एनवायरनमेंट के बीच में रिलेशन बताया गया है, जैसे अरिस्टोटल ने बताया हुआ था, इसके अलावा हेकेटियस ने बताया हुआ था, इसके अलावा प्लेटो ने भी बताया हुआ था। फिर आप आगे बात करेंगे स्ट्रैबो ने भी बताया था, ठीक है। स्ट्रैबो के बाद फिर, अ, कई सारे और भी लोगों ने बताया था, जैसे कि बफॉन ने बताया था, this is Buffon. Technology को लेकर के इन्होंने बोला हुआ था कि किस तरीके से क्या होगी। इसके अलावा मॉन्टेस्क्यू ने बताया हुआ था। सो, ये कंट्रीब्यूटर के नाम केवल और केवल फ्लो चार्ट में आपको बताना है। And, uh, what you can do is you can simply write a single line for all of the contributors within the flow chart, ठीक है। फिर आप आगे बढ़ेंगे। अब बर्नाल्ड वेरेनियस और इमैनुअल कांत को बताने का कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि इन दोनों ने मैन एनवायरनमेंट के बारे में नहीं बताया। Now you will come to the classical, classical geographers, और यहां पर आप बताएंगे कि किस तरीके से दोनों ने एक दूसरे को अलग-अलग करने की कोशिश की। जैसे कि ऑस्कर पैस्चल, ऑस्कर पैस्चल इन्होंने बेसिकली केवल और केवल फिजिकल एस्पेक्ट को ध्यान दिया, ठीक है। इसी तरीके से आप हम्बोल्ट के बारे में भी बता सकते हैं कि इन्होंने भी केवल और केवल फिजिकल एस्पेक्ट को फोकस किया। तो कहीं ना कहीं ये फिजिकल एस्पेक्ट आगे जा करके इन्वायरमेंटलिस्ट या फिर डिटर्मिनिस्ट बना दिया लोगों को कि it is the only thing that is actually, uh, dominating over man, और इस तरीके से हमारा सिस्टम डेवलप हुआ। लेकिन फिर हमारे विडाल साहब आते हैं। विडाल के बारे में भी आप लिख देंगे कि किस तरीके से इन्होंने भी अपनी जो थ्योरी है उसके बारे में बताया कि कैसे ये पेज स्केल पर इन्होंने पूरा का पूरा सिस्टम किया है। इसके बाद आप इसी को कंसेप्ट को आगे एक्स-, अ, एक्सटेंड करेंगे और विटलसे के बारे में भी बता देंगे कि कैसे ये एक्सटेंड किए थे अपने कंसेप्ट को in the name of कॉम्पेज। कॉम्पेज के नाम पर कैसे इन्होंने एक्सटेंड किया हुआ है, ठीक है। अब आ जाएंगे मेन अपने बॉडी पे। This flow chart is complete, now you will, uh, come into next discussion. अब आप रिश्तोफन से स्टार्ट करेंगे। रिश्तोफन के बारे में आप पूरी एक्सप्लेन करेंगे चीजें कि कैसे इन्होंने फिजिकल geography, ह्यूमन geography को एक साथ में कलेक्ट किया और एक साथ में दोनों कंपोनेंट को इंटीग्रेट करने के बाद मैन एनवायरनमेंट के बीच में, अ, एक डाइकॉटमी स्टैब्लिश की। फिर आप बताएंगे एलन सेम्पल के बारे में, एलन सेम्पल, और यहां पर बताएंगे कि this is not actually the thing, actually, um, man is impacting over environment only on those regions और only on those links which is actually providing by, providing, uh, by the environment. तो ये सिस्टम आप लिख देंगे। अगर आपको कोई और भी पार्ट याद है then obviously you can write, जैसे कि अगर आप, uh, इनकी बुक वगैरह का नाम लिख देंगे तो obviously it is going to give you more and more marks, ठीक है। तो इनको थोड़ा सा फोकस करके आप लिख देंगे और लास्टली आप हंटिंगटन के बारे में बता देंगे।
हंटिंगटन के बारे में, पल्स ऑफ एशिया और जो भी इनकी किताब है उनके बारे में लिख देंगे। अब आप यहाँ पर ये रिलेशन खत्म हो गया, this question is almost complete. Next is part is only and only the concluding part. Conclusion आपको लिखना रहेगा। कंक्लूजन में आप क्या लिखेंगे? कंक्लूजन में आप बेसिकली ग्रिफिथ टेलर के साथ में जाइए, ग्रिफिथ टेलर के बारे में लिखिए और यहाँ पर आप केवल और केवल इंट्रोडक्टरी रिमार्क बताएंगे स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म के बारे में, एंड that is all. ये आपका क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। तो इस तरीके से बेसिकली इस क्वेश्चन को आपको हैंडल करना है। तो हम लोगों ने पुराने क्वेश्चन को देखा, this is the question and this is the second question जिसका आंसर हम इस तरीके से, अ, डिस्कस कर लिए। This will be the structure और इसी तरीके से आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं जरा, human geography is a human ecology. तो अब जरा इकोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर अगेन जब क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, this is something like, uh, again फिर आपको एक डिस्कम्फर्ट फील होगा कि यहाँ पर क्या लिखना है। फिर से आप यहाँ पर डिवाइड करिए, this is human geography. Human geography में तो खैर कुछ बताने की जरूरत है नहीं। और दूसरा है आपका ह्यूमन इकोलॉजी। ह्यूमन इकोलॉजी का मतलब somewhere down the line it is going to be discussed as a environmental concept. तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है यही आपको बताना है कि how these two things are actually linked with each other. अब देखिए, human geography is human ecology या फिर इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में जैसे ही पॉइंट आएगा तो आप थोड़ी सी इकोलॉजिकल पॉइंट को लेकर के चलेंगे। जैसे कि अरिस्टोटल ने बताया था, अरिस्टोटल ने एक्यूमीन नॉन एक्यूमीन के बारे में बताया था, तो this is somewhere it is related with the environment. इसी तरीके से आप जीन बॉडीन का नाम बता सकते हैं, जीन बॉडीन का नाम, ठीक है। इसी तरीके से आप मॉन्टेस्क्यू का नाम बता सकते हैं, this is Montesquieu, ठीक है। इसी तरीके से आप बफॉन का नाम बता सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये इस तरीके का सिस्टम आ जाएगा। लेकिन इसका जो मेन आंसर है वो है एक्चुअली बरोज के हाथ में, यानी जो हमारे कंट्रीब्यूटर थे जिनका नाम था H H Burrows, B A R R O W S, H H Burrows, इन्होंने एक्चुअली इस स्टेटमेंट को प्रोपाउंड किया था। सो, इनके बारे में ही बेसिकली फोकस करना है। तो अगेन हमारा क्वेश्चन कैसा होगा, introduction, then body and then lastly हमारा कंक्लूजन, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में वही आप पुरानी चीजों के बारे में बताएंगे कि how this, uh, environment and man relation is there. तो आप मैन इन्वायरमेंट रिलेशन के बारे में ही यहाँ पर भी डिस्कस करेंगे, जैसे हम लोगों ने पुराने क्वेश्चन में डिस्कस किया है। फिर इसके बाद से आप फ्लो चार्ट बना देंगे and this flow chart will be again जो यहाँ पर जितने भी कंट्रीब्यूटर्स के बारे में लिखा गया है यही सारा यहाँ पर आप बना लेंगे। बनाने के बाद सिंगल लाइन ऑब्वियसली सबके बारे में लिख देंगे, एक्यूमीन नॉन एक्यूमीन, या फिर जो भी इक्वेटर पे रहेंगे वो एग्रेसिव रहेंगे, टेम्परेट रीजन के लोग बैलेंस रहेंगे, ठीक है। राइजिंग सन के बारे में या फिर जो भी, जो भी चीजें हैं, whatever the content is you already know, we have already discussed that, वो सारे कंटेंट को आप यहाँ पर लिख लेंगे इन द फ्लो चार्ट।
अब इसके बाद से आप आगे बढ़ेंगे और आगे अब एच एच बरोज के बारे में बताना शुरू करेंगे। This is actually Barrows, ठीक है। अब यहाँ पर आप, अ, जो कंटेंट आपको अगेन बताया गया है कि he was the founder of human ecology, he studied men's adjustment to the natural environment. एक तो ये पॉइंट आपने लिख दिया। दूसरा पॉइंट इसी तरीके से आप लिख सकते हैं कि he emphasized that human ecology should be used for the study of man and environment. He was not actually determinist, but for the man's palace in the web of the life और economy of the nature he, uh, took this kind of stand. तो ये चीज़ ऑलरेडी जो होती है आपको कंटेंट में बढ़ाया जा चुका है। Go and watch the H H Burrows thought, उसको देखिए, आप लोगों को कंट्रीब्यूटर वाले सेक्शन में पढ़ाया गया है, तो उसको आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से जब आगे बढ़ेंगे, so you have already start, uh, यहाँ पर आपने जो भी कंटेंट लिखना था वो कंटेंट लिख दिया। Now you have to justify yourself, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो है कंटेंट जो है क्वेश्चन जो है वो कमेंट के बारे में बोल रहा है, तो आपको जस्टिफाई करना होगा। जस्टिफाई करने के दौरान में आप एलन सेम्पल के कंसेप्ट को ले आ सकते हैं, हंटिंगटन के कंसेप्ट को ले आ सकते हैं कि किस तरीके से इन लोगों ने बातें कही, और विडाल के कंसेप्ट को लेकर के आ सकते हैं। इन तीनों के बारे में ऑब्वियसली आप डिस्कस करेंगे केवल अप्लाइड पार्ट, जो अप्लाइड पार्ट है। अप्लाइड पार्ट कहने का मतलब जैसे इनका पेज स्केल था, इन्होंने ट्राइबल मूवमेंट के बारे में बताया था, ट्राइबल मूवमेंट, और इन्होंने जो होती है वो कल्चरल geography के बारे में लिया था, कल्चरल geography. तीनों के बारे में बता देंगे किस तरीके से मूवमेंट हो रही है, किस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं एंड ऑल that, ये सब चीज़ें आप बता देंगे। अल्टीमेटली आपको करना है कंक्लूजन, बाकी आपका सारा कंटेंट हो गया। ला-, लास्टली आपको कंक्लूजन के बारे में बताना है। कंक्लूजन में आपको स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म के बारे में एक्सप्लेन करना होगा। तो जितना भी आप स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म के बारे में जानते हैं सब के सब विद इन 30 वर्ड में आप इसको लिख दीजिए, आपका हो गया question complete. So this is the model answer, और you can say this is structuring for this question. Question looks very difficult but it is actually very simple question. इसी तरीके से आपको देखिए थॉट में थोड़ा मोड़ा जो घुमाया जा सकता है, जो ट्विस्टिंग की जा सकती है वो की जा सकती है, otherwise the question will be very simple. और यहाँ पर जितने कंट्रीब्यूटर और जितने जस्टिफिकेशंस आप दे सकते हैं वही आपको मार्क्स एक्स्ट्रा दिलाएगा। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है discuss the futuristic aspect of human geography. अब देखिए ये ऐसा क्वेश्चन है which is actually it is called as open ended question. This is open ended question. अब यहां पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। ह्यूमन geography का आपको एस्पेक्ट अगर पता रहेगा तो you can simply just write, कितना भी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं, लेकिन जो भी आप लिखेंगे obviously this is going to be very general, बहुत ही जनरल होने वाला है। तो आप क्या लिखें, कैसे लिखें? देखिए इसके लिए already we have studied this slide. यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा किया था कि human geography admires, uh, serves the objective of, uh, liberal education. It helps us to understand the world we occupy and to appreciate the circumstances. This is again very general. It clarifies the contrast in society and culture. तो इस तरीके से जितनी भी चीज़ें आप देखेंगे तो यहाँ पर जो भी चीज़ लिखी गई वो बहुत ही जनरल लिखी गई है, लेकिन आप जनरल नहीं लिख सकते हैं। आपको लिखना है थोड़ा सा यहाँ पर geography, और वो भी Geography Optional. कैसे लिखेंगे देखिए, आप स्टार्ट करिए अपने फ्यूचरिस्टिक स्कोप के बारे में बताना है तो आप बताइए सबसे पहले ह्यूमन geography होती क्या है। तो ह्यूमन geography के आप डेफिनेशन लिख दीजिए, ठीक है, एंड इट्स कंपोनेंट आप लिख दीजिए, ठीक है। कंपोनेंट का मतलब हो गया सब कुछ, जैसे कि आपका population, settlement, regional development, political geography, ठीक है, या फिर कहीं पर कोई जियोमॉर्फिक फिनोमिना भी हो रही है, that is again comes under human geography because somewhere down the line humans are going to impact by that geomorphic process. तो ये भी चीज आप यहां पर दिखा सकते हैं। तो कंपोनेंट और ह्यूमन geography आपने दिखा दिया। नाउ अब आ जाइए अपने फ्लो चार्ट पे। अब आप फ्लो चार्ट में ये दिखाइए कि what is the history of, history of human geography. अब हिस्ट्री में आप बेसिकली ये दिखाएंगे कि कैसे डेवलप हुआ। जैसे सबसे पहले ह्यूमन geography क्या था, it was descriptive nature, केवल और केवल डिस्क्रिप्टिव था। कंट्रीब्यूटर का नाम फिर आप लिखेंगे क्या, कांत लिखेंगे, हेटनर लिखेंगे, ठीक है, this is हेटनर। फिर आप बताएंगे कि कैसे ये जो डिस्क्रिप्शन था अल्टीमेटली एक्चुअली मैथमेटिकल या फिर ऑब्जेक्टिव स्टडी में गया, तो यहाँ पर भी आप बता देंगे, जैसे कि हम्बोल्ट का नाम आप बता सकते हैं, this is Humboldt. फिर आप बता सकते हैं इसी ह्यूमन geography में कैसे, अम, मैथमेटिक्स आई है या फिर कैसे डिस्क्रिप्शन, कैसे जनरलाइजेशन आया है, तो उसमें भी आप विडाल का नाम लिख सकते हैं कि कहीं ना कहीं इन्होंने भी जनरलाइजेशन किया, but it was not up to that kind of scale, but it was there. फिर आप विटलसे का नाम भी लिख सकते हैं, ठीक है। फिर आप आ जाइए कि कैसे ये जो डिस्क्रिप्शन थी अल्टीमेटली क्यू आर फेज में चली गई, या फिर इसी के अलावा आप एरियल डिफरेंशिएशन के बारे में भी बता सकते हैं, this is हार्टशोर्न का थ्योरी आप बता देंगे, और इसी तरीके से आप क्यू आर फेज के बारे में बता देंगे, शेफर्स के बारे में बता देंगे एंड ऑल that. तो आपने यहाँ पर बता दिया कि कैसे एक ह्यूमन geography का जो सब्जेक्ट पहले डिस्क्रिप्शंस था, फिर मॉडल मेकिंग हुआ, फिर वेलफेयर हुआ, फिर ह्यूमनिस्टिक हुआ, फिर रेडिकल हुआ, और ultimately now onwards we are, uh, looking this human geography as part of the Overall development of the society. और इस overall development of the society में सब कुछ होती है। सब कुछ का मतलब कल्चर भी होता है, ट्राइब्स भी होती हैं, रिलीजन भी होता है, ठीक है, तो कास्ट भी होता है, और फिर मतलब एवरीथिंग, तो सब कुछ यहाँ पर आप लिख देंगे। अब आप आ जाएंगे फ्यूचरिस्टिक एस्पेक्ट पे, तो आपने फ्लो चार्ट कंप्लीट कर दिया। फिर आप बता देंगे कि there are multiple things in the present society that we need to focus on and, uh, we can get, uh, we can get solutions of the problem of the human geography और the society that we are focusing right now. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप क्या है कि प्रॉब्लम्स एक साइड में बताते आइए और साथ ही साथ में उसके सोल्यूशन को भी आप दिखाते आइए। मतलब आपका फर्स्ट पॉइंट जो होगा पहले वो प्रॉब्लम बता रहा होगा, then साथ ही साथ में वो सोल्यूशन भी बता रहा होगा। जस्ट लाइक एक एग्जांपल ले लेते हैं, poverty. Poverty is a thing which is, uh, you can say very subjective thing and here human geography prevails. यहाँ पर आपको बताना होगा कि conditions for the poverty are, uh, like, uh, developing nation और अंडर डेवलप्ड नेशन, रिसोर्सेज की कमी होती है, फिर, uh, जो, uh, वेलफेयर होना चाहिए वेलफेयर नहीं हो पाता है। अब आप यहाँ पर सोल्यूशन के बारे में बता देंगे कि this should be the, uh, this should be a future scope for the human geography to, uh, search on कि what should be the criteria for the poverty. ठीक है, तो अब आप पॉवर्टी को लेकर के यहाँ पर कोई एक फार्मूला बता सकते हैं या फिर कुछ भी बता सकते हैं, anything. This will be a futuristic scope of human geography. This is number one. Number two, आप बता सकते हैं कि जो भी क्राइम्स वगैरह हो रहे हैं within the society, again this can be taken care by the human geography and it can be a futuristic, futuristic scope for human geography. जैसे एक छोटा सा सोल्यूशन कि किसी भी सिटी में अगर क्राइम रोकना है then इसे जो है डेड होने से रोकिए। डेड सिटी किसको बोला जाता है? डेड सिटी वो होती है जैसे सीबीडी होती है, सेंट्रल प्लेस थ्योरी या फिर सेंट्रल जो भी बताना चाहें, बिल्डिंग यूनिट भी होती है। तो ये जो जितनी भी सीबीडीज होती हैं या जितनी भी सीपीटीज होती हैं उनको कभी डेड मत होने दीजिए, उसे नाइट शिफ्ट भी प्रोवाइड करिए। नाइट शिफ्ट कैसे प्रोवाइड होगा? हर एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग के नीचे, मतलब हर एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग को फर्स्ट फ्लोर या उसके ऊपर कर दीजिए, और जो इसकी ग्राउंड फ्लोर हो वहां पर आप हर जगह पर कमर्शियलाइजेशन, कमर्शियल बिल्डिंग्स बना दीजिए। जो भी कमर्शियल बिल्डिंग होगी वो अपना लाइट वगैरह जलाएगा ही जलाएगा, then obviously there will be a reduction in the decline of this, um, um, crime. ठीक है, तो ये आप प्रॉब्लम एक सॉल्व कर सकते हैं। थर्ड प्रॉब्लम अगर आपको लेना चाहे तो आप इंटरनेशनल रिलेशन से भी ले सकते हैं। कैसे जो होता है countries now they are grouping with each other, कैसे एक दूसरे से ग्रुपिंग बना रही हैं और अपने प्रॉब्लम और अपने जो भी एम्बिशंस हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। तो again that is the futuristic perspective for this human geography. So we have lot of, uh, futuristic scope for this human geography. कुछ भी आप लिख करके उसको फिर जस्टिफिकेशन दे दीजिए। बस आपको एक काम करना है जब भी आप कोई भी कॉज एंड इफेक्ट लिखिए, कॉज एंड इफेक्ट जब भी आप लिखेंगे तो कॉज में मान लीजिए आपने एक सोल्यूशन बिठा दिया, अब इसका इफेक्ट में आप कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक ज्योग्राफिकल या तो मॉडल को लगाइए या फिर ज्योग्राफिकल थॉट को लगाइए, और इस तरीके से आप अपने आंसर को लिखेंगे। This will be a pure geography optional answer. Clear हो गया क्या करना है। So this is the all and, uh, we have tried to explain all the questions, जो भी चीज़ें हैं। बाकी अब मोस्ट प्रोबेबली आपको एक, um, स्टार्ट मिल जाना चाहिए। जो भी स्टार्ट आप अभी फील कर रहे होंगे कि नहीं मिल पा रहा है या फिर स्टार्ट आप नहीं कर पा रहे हैं, तो आप, uh, इसके थ्रू स्टार्ट कर सकते हैं। So this is all for today and, uh, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो obviously you can reach us by using the methods. अपने आंसर भी आप सेंड कर सकते हैं recognition IAS at gmail dot com पे। And, uh, please start writing the answers, otherwise there will be no use of this course, क्योंकि आंसर बिना लिखे आप, uh, केवल पढ़ लेंगे तो उससे कोई मतलब नहीं है, because you have already studied the content now and, uh, you have to write. जब आप लिखने पे आएंगे तो ऑब्वियसली आप अपने नोट्स को वापस से रीओपन करके देखेंगे and you will try to look out the content, और वही एक्चुअल में वहां से आप जो है geography फिर सीखना शुरू करेंगे। So better will be start writing even today onwards, और इस चीज़ को करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.